अगर आप भी व्रत के लिए कुछ चटपटा सा स्पेशल व्रत का नाश्ता खाना चाहते हैं, जो एक चम्मच तेल से भी बना हो और खाने में भी बिल्कुल हेल्थी हो, तो आज मैं बहुत ही टेस्टी चटनी के साथ ये रेसिपी लेके आई हूँ, जो आपको बहुत ही पसंद भी आएगा। आपको बिना बेले दो तरीके से मैं बताऊँगी, जिसे आसानी से साबूदाने के पराठे आप बनाकर ईज़िली यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर अच्छी लगेगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो साबूदाना पराठा बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए मैंने डेढ़ सौ ग्राम साबूदाना ले लिया है। इसे भिगो कर दो घंटे के लिए रख दिया था, काफ़ी अच्छे से फूल चुके हैं। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कच्चा आलू, इसे हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। तो आलू को मैं छिलका निकाल कर अच्छे से वॉश कर ली थी, उसके बाद इसे ग्रेटर से हमें ग्रेट कर लेना है। तो ये नाश्ता फ्रेंड बहुत ही ईजिली बनकर तैयार भी हो जाता है और खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सबसे पहले ले लिया है साबूदाने को डालकर इसे परात में एक आप तसले परात में ले लीजिएगा, उसी के ऊपर मैंने कच्चे आलू को भी डाल दिया है। अब यहाँ पे इसमें बनाएंगे मज़ेदार सा जो मसाला जो हम उसमें डालेंगे। तो उसके लिए देखिए यहाँ पे मैंने सिंगदाना ले लिया था थोड़ा सा, साथ ही अदरक और हरी मिर्च डालकर इसे मिक्सी के जार में हम ग्राइंड कर लेते हैं और उसी पेस्ट को हम दरदरा पेस्ट बनाए हैं, अब इसमें ऐड कर देंगे। इससे ना हमारा साबूदाने का पराठा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी और Crispy बनकर तैयार होता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब साथ ही हम इसमें डाल देती हैं जीरा। अगर फ्रेंड्स आप व्रत में जीरा ना डालते हो स्किप कर दीजिएगा, जो डालते हो वो डालिएगा। अब यहाँ पे देखिए मैंने साथ में ले लिया है काली मिर्च का पाउडर, जिससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। साथ ही यहाँ पे मैंने देखिए छोटे-छोटे आलू हैं, ये लगभग 400 ग्राम आलू हैं, मैं इसे बॉईल कर ली थी, अब इसमें ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद अच्छे से इसे हाथों से मैश कर लीजिए या फिर मैशर से मैश कर लीजिएगा। काफ़ी नरम आलू है, अच्छे से मैश हो जाते हैं हाथों से ही। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो काफ़ी अच्छे से मिक्स करने के बाद ना फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। इसके आगे भी देखते रहिएगा वीडियो में प्रोसेस बहुत ही टेस्टी। इसके आगे मैं इंग्रेडिएंट्स डालूंगी जिससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यूनिक बनकर तैयार होगा। आप देखिए काफ़ी अच्छे से मैंने मिक्स तो कर लिया है, लेकिन अभी इसमें एक चीज़ हमें डालना ज़रूरी है जिससे हमारा नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है सिंघाड़े का आटा। तो सिंघाड़े के आटे से ना बहुत ही अच्छा फ्लेवर तो आता है साबूदाने के पराठे में और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले एक बाउल डाल दिया है छोटे कटोरी का, दो चम्मच है बड़े चम्मच का। साथ ही डाल देते हैं सेंधा नमक स्वाद अनुसार। अब डालने के बाद ना साथ ही हम हरा धनिया भी ऐड कर देंगे।
अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं और बाइंडिंग काफ़ी अच्छे से तैयार हो जाएगी। अभी मैंने इसे दो चम्मच ही डाला है सिंगाड़े का आटा। अगर हमें थोड़ा सा कम लगेगा ड्राई करने के लिए तो हम और ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा और ऐड कर लेती हूँ। आधा कटोरी मैंने और ऐड कर लिया है। अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरी आज की रेसिपी आपको अच्छी लग रही हो ना तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। और मेरी रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि मैं आप लोग का नाम अपने वीडियो में शेयर कर सकूँ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने ले लिया है चटनी के लिए बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा ईजिली बनता है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो हरा धनिया के साथ हरी मिर्च, अदरक ले लेते हैं। साथ ही हमने देखिए यहाँ पे सिंगदाना ले लिए हैं, ये मैंने रोस्ट कर लिया था, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आता है और चटनी हमारी काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होती है। साथ ही एक छोटा साइज़ का टमाटर ले लिया है मैंने और उसमें डाल देते हैं सेंधा नमक। अब इसके ऊपर से मैंने नींबू भी ऐड कर दिया है। थोड़ा सा पानी डालकर मिक्सी के जार में इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो देख सकते हैं कितनी टेस्टी हमारी चटनी तैयार हो चुकी है। ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इसे बिना व्रत के भी खाएं ना तो रोटी के साथ बहुत ही ज़्यादा यमी लगती है। कोई भी नाश्ता बनाए तो ट्राई कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए पाँच मिनट हो भी चुके हैं। अब मैं चलिए फटाफट बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ पे देखिए बनाने के लिए बिना बेले हम बनाएंगे इसे। तो सबसे पहले देखिए हाथों में ले लेना है। अगर हाथों में थोड़े से चिपक रहे हो ना, हाथ में हल्का सा ऑयल लगा लीजिएगा। अब हम ले लेते हैं एक पॉलीथीन। तो पॉलीथीन की सहायता से बनाएंगे ताकि हमारा ये नाश्ता काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार भी हो और बहुत ही ईज़िली बन जाए। तो देखिए हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाकर उसके ऊपर पॉलीथीन के ऊपर लगा देना है। अब इस तरीके से अच्छे से फ्लैट कर लेंगे। बहुत ही आसान तरीके से ये बन भी जाता है और बहुत ही बढ़िया तरीके से ये देखिए फट भी नहीं रहे हैं। जो साइड साइड हल्के से क्रैक्स आ जाए ना तो आप इसे हाथों से ही सही कर लीजिएगा। अब यहाँ पे बिल्कुल आसान तरीके से बन भी गया है। अब फ्रेंड ज़्यादा इसे पतला मत कीजिएगा, थोड़ा सा मोटा ही रखिएगा। अब चलिए मैं यहाँ पे तवा रख ली हूँ गैस पे, उस पर लगा देती हूँ हल्का सा ऑयल। अब पराठे को हम डाल देंगे। आपको एक तरीका बता रही हूँ फ्रेंड, डायरेक्टली अभी डाल सकते हैं क्योंकि अभी हमारा तवा ज़्यादा गर्म नहीं हुआ है, इसलिए आप इस तरीके से डाल सकते हैं। लेकिन जब गर्म होगा ना तो ऐसे बिल्कुल भी नहीं डालना है। मैं आपको दूसरे पराठे में बताती हूँ ताकि आप आसानी से इसे बना सकें। तो यहाँ पे देखिए पराठे को मैंने डाल दिया है। इसी तरह फ्रेंड दोबारा पराठा मैं बना के दिखाती हूँ। देख सकते हैं हाथों में थोड़ा ऑयल लगाकर आप ले लीजिएगा स्टफिंग को, ताकि हाथ में आपके बिल्कुल भी चिपके ना। उसके बाद इसे पॉल इसे हाथों से प्रेस करते हुए अच्छे से हम बना लेंगे। तो बहुत ही ईजिली है बनाना, आप फटाफट से इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। बड़े छोटे साइज़ का जैसा भी बनाना हो उस तरीके का बना लीजिएगा। अब एक साइड से हमारे पराठे काफ़ी अच्छे से सीख चुके हैं तो इसे मैं पलट देती हूँ।
इसी तरीके से देखिए काफ़ी Crispy और बिना तेल का बहुत ही टेस्टी हमारा ये पराठा तैयार भी हो जाता है, खाने में बहुत ही टेस्टी भी लगता है। तो एक बार मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी अगर अच्छी लग रही हो ना फ्रेंड तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए। तो यहाँ पे देखिए मैं निकाल रही हूँ। इसी तरह आपको आसानी से पॉलीथीन पहले हाथों से ही निकाल लेना है ऊपर से ही, उसके बाद ही आपको डालना है। तो इसी तरह मैं फटाफट नाश्ते को बताऊंगी और एक तरीका मैं आपको और दिखाने वाली हूँ जिससे आप ईज़िली बना सकते हैं और आपको बहुत ही आसानी पड़ेगी। तो दूसरा तरीका चलिए मैं दिखा देती हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने इतने सारे पराठे बना लिए हैं इस तरीके से। और दूसरा तरीका ये है कि देखिए आप पैन में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिएगा और उसके बाद आपको स्टफिंग डायरेक्टली इसमें डाल देना है। गैस का फ्लेम इस टाइम लो ही रखना है और हाथों में जब चिपक रहे हो ना तो हाथ में थोड़ा सा पानी लगा लीजिएगा, जिस तरीके से हाथों में चिपकेंगे भी नहीं और बहुत ईजिली आप इसे फैला सकते हैं। तो लग रही है ना बहुत ही आसान सी रेसिपी, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको साबूदाने के पराठे बनाने की बिल्कुल इजी और फटाफट से बनाकर तैयार भी कर सकते हैं। इस तरीके से एक चम्मच से तेल से बना हुआ बिल्कुल हेल्थी नाश्ता हम व्रत के लिए बना सकते हैं, जो खाने के साथ साथ टेस्टी तो रहेगा ही और बिल्कुल हेल्थी भी है। इसी तरह हम सारे नाश्ते को तैयार कर लेंगे। फिर इसके साथ ये चटनी बहुत ही लाजवाब लगती है। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। तो मेरी रेसिपी अगर अच्छी लगी हो ना आज की तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मुझे ऐसे ही मोटिवेशन देने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए। और पसंद आए तो दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए friend bye bye, take care and thanks for watching. और हमारी तरफ से आप सभी को सावन के सोमवार की हार्दिक शुभकामनाएं। लास्ट सोमवार चलने वाला है तो कौन-कौन व्रत रहता है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप सबको भी हमारी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। हर हर महादेव।